आज हम बात करेंगे Razorpay payment gateway के बारे में। तो पहले हम जाते हैं डैशबोर्ड पे। तो पेमेंट गेटवे अगर जैसे हमने तीन पेमेंट गेटवे हमें बाय डिफ़ॉल्ट मिलते हैं WooCommerce की तरफ से। अगर हमें कोई एक्सटर्नल पेमेंट गेटवे यूज़ करना है तो हमें उसके लिए सबसे पहले प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो हम जाते हैं प्लगइन्स में, ऐड न्यू प्लगइन के अंदर एंड then Razorpay. पहले मैं इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लेता हूँ और फिर मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ प्लगइन को। अब यहाँ से आप इस प्लगइन को सेटअप कर सकते हैं या फिर आप WooCommerce में जाके सेटिंग्स में जाके पेमेंट्स में जाके इसको सेटअप कर सकते हैं। ओके, तो Razorpay payment gateway अभी हमारे पास आ गया। तो मैं इसको पहले मैनेज कर लेता हूँ। मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, अनेबल डिसेबल, अगर मेरे को प्लगइन को अनेबल करना है तो मेरे को सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। टाइटल डिस्क्रिप्शन को चेंज करना है तो मैं यहाँ से टाइटल ऐड कर लूँगा, एडिट कर लूँगा, यहाँ से डिस्क्रिप्शन एडिट कर लूँगा। की और सीक्रेट आईडी के लिए आपके पास Razorpay का जो है वो अकाउंट होना ज़रूरी है। अगर आपके पास Razorpay का अकाउंट है तो आप सिंपल Razorpay के डैशबोर्ड पे जाएंगे, सेटिंग्स में जाएंगे और उसके बाद एपीआई कीज़ पे जाएंगे। आपको यहाँ की मिल जाएगी और इसकी सीक्रेट की मिल जाएगी। तो यहाँ से आप की लेके पहले की आईडी आप यहाँ डाल सकते हैं, सीक्रेट आईडी सीक्रेट की आप यहाँ डाल सकते हैं। फिर पेमेंट एक्शन आप रख सकते हैं, ऑथराइज एंड कैप्चर या ऑथराइज। ऑथराइज में होगा कि पहले पेमेंट सिर्फ ऑथराइज होगी, विद इन थ्री डेज आप उस पेमेंट को रिसीव कर सकते हो। ओके, ऑर्डर प्लेस हो जाएगा किसी कस्टमर का, बट पेमेंट नहीं रिसीव होगी एट द टाइम. अगर आपको payment at the time receive करनी है तो आप ऑथराइज एंड कैप्चर पे क्लिक करेंगे। ठीक है, आप फिर उसको ऑर्डर कंप्लीशन का मैसेज आप यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं, कस्टम मैसेज आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं। Activate debug mode. Okay, debug mode से क्या होता है, आपके जो डैशबोर्ड के ऊपर एक WooCommerce में एक लॉग फाइल क्रिएट हो जाती है इस पेमेंट गेटवे से रिलेटेड। सो एवरी टाइम अगर कुछ एवरी टाइम जब भी पेमेंट होगी या जब भी इस प्लगइन का यूज़ होगा तो वहाँ पे लॉग्स इकट्ठे होते रहते हैं। तो अगर आप एनेबल करेंगे डिबग मोड को, तो अगर कोई प्रॉब्लम इस प्लगइन के अंदर आती है पेमेंट रिसीव करने में, कैप्चर करने में, नोटिफिकेशन में या किसी भी तरह की, तो डिबग मोड अगर आपने ऑन कर रखा होगा तो वो लॉग्स में वो डिटेल आपको मिल जाएगी कि कहाँ पे कौन सा फंक्शन है जो वर्क नहीं कर रहा है। तो आप हमेशा इस डिबग मोड को अनेबल रखें। ओके, अनेबल राउट मोड, For route payment transfer for created link account. Okay, इसके लिए आप ये डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ सकते हैं। मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसको अनेबल करें। तो इस तरीके से आप रेजर पे से जो है वो पेमेंट ले सकते हैं। ओके, तो मैं इसको सेव चेंजेस करके एक बार देख लेता हूँ कि ये पेमेंट गेटवे हमारे पास डिस्प्ले हो भी रहा है या नहीं। मैं जाता हूँ कार्ट के अंदर, ठीक है, प्रोसीड टू चेकआउट के अंदर और देख लेते हैं हम। ओके, देख लीजिए, पे बाय पे बाय रेजर पे, तो ये पेमेंट गेटवे जो है हमारे पास यहाँ अनेबल हो गया। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग, वॉलेट, यूपीआई, तो किसी भी तरीके से जो है वो हमारा कस्टमर यहाँ से पेमेंट कर सकता है। तो अगर आपको भी रेजर पे को यूज़ करना है तो आप सेम सेटिंग्स कर सकते हो। आपको मैंने बता दिया कि आपको एपीआई की कहाँ मिलेंगी रेजर पे के अंदर, सेटिंग्स में जाके आपको एपीआई की यहाँ मिल जाएंगी। ओके, तो आप अपनी एपीआई की क्रिएट करके अपना पेमेंट गेटवे जो है वो यूज़ कर सकते हैं। सो, इसी के साथ जो है वो ये वीडियो ख़त्म होता है। Thank you so much for watching and please subscribe my YouTube channel. Thank you.